नमस्कार दोस्तों, आज बात करेंगे चीन और अमेरिका पे, क्योंकि आने वाले समय में चीन महाशक्ति बनेगा। चीन के महाशक्ति बनने पे दुनिया पे क्या असर होंगे, इस संबंध में हम बात करेंगे। और अमेरिका महाशक्ति था अब तक या अभी भी है, इसके दुनिया पे क्या प्रभाव पड़े, इस संबंध में बात होगी। तो मित्रों, अमेरिका ने 1940 से ही केवल दुनिया को युद्ध ही युद्ध दिए हैं। द्वितीय विश्व युद्ध में अमेरिकी सैनिकों द्वारा 35 लाख गोली एक दिन में चलाई जाती थी। 1940 के बाद अमेरिकी अर्थव्यवस्था हथियारों पर टिकी हुई है, यानी दुनिया में युद्ध का माहौल बरकरार रहेगा या युद्ध होते रहेंगे, उतना ही अमेरिका ताकतवर होता जाएगा। इसलिए अमेरिकी अर्थव्यवस्था के लिए युद्ध होना बहुत ज़रूरी है। अमेरिका का 1940 के बाद हथियार बाजार पे 30 से और 35 परसेंट के बीच में कब्जा रहा है और रूस का 25 से लेकर 32 परसेंट तक कब्जा रहा है। इसलिए ये दोनों देशों की अर्थव्यवस्था हथियारों पर ही टिकी हुई थी और दोनों देशों ने कभी भी शांति का माहौल दुनिया को नहीं दिया, क्योंकि दुनिया में यदि शांति हो जाएगी तो हथियार बिकना बंद हो जाएँगे और ये दोनों देशों की अर्थव्यवस्था कमज़ोर हो जाएगी। इसलिए इन दोनों महाशक्तियों ने दुनिया को हमेशा केवल युद्ध ही युद्ध दिए हैं। जैसे 1945 में अमेरिका ने जापान पे परमाणु बम डाल दिए, उसके बाद अमेरिका फिर कोरियाई युद्ध में चले गया। कोरियाई युद्ध जब समाप्त हो गया, उसके बाद अमेरिका वियतनाम युद्ध में चले गया। वियतनाम युद्ध के ख़त्म होने के बाद अमेरिका तालिबान अफ़गानिस्तान में घुस घुस गया और हर जगह इन युद्धों में सोवियत संघ का संबंध रहा है। अफगान से सोवियत सेना के वापस जाते ही अमेरिका ने इराक को तबाह कर दिया। सद्दाम हुसैन ने कभी आतंक को पनपने नहीं दिया और अच्छा तेल का उत्पादन करता था, लेकिन वो अमेरिका की बातें नहीं मानता था, तो अमेरिका ने जैविक हथियार, परमाणु हथियारों का बहाना बना के इराक को ही तहस नहस करके आईएसआईएस को पैदा करके इराक का सारा तेल लूट लिया। लीबिया को अमेरिका ने बर्बाद कर दिया, गद्दाफी को बदनाम करवा के गद्दाफी को भी मरवा दिया, क्योंकि गद्दाफी भी आतंक के खिलाफ था और अमेरिकी बातें नहीं मानता था। फिर अमेरिका सीरिया में भी घुसा है, यानी कि अमेरिका ने दुनिया को केवल युद्ध ही युद्ध दिए हैं और दुनिया में कभी भी शांति का माहौल नहीं बनने दिया, क्योंकि यदि शांति का माहौल बन जाएगा तो हथियार बिकना कम हो जाएँगे। जब दुनिया की दो बड़ी महाशक्तियों की अर्थव्यवस्था हथियार बाजार पर टिकी हो तो वो कैसे चाहेंगे कि दुनिया में शांति का माहौल हो। तो सोवियत संघ और अमेरिका ने 1940 के बाद हमेशा दुनिया को केवल युद्ध ही दिए हैं। अब हम चीन की बात करते हैं। चीन 2000 साल पहले भी महाशक्ति था।
और पुराने ज़माने में चीन बहुत बड़ा व्यापारिक देश था। दुनिया के टोटल निर्यात का 25 परसेंट अकेले चीन निर्यात करता था और 19 परसेंट भारत निर्यात करता था, लगभग हज़ार साल, पंद्रह सौ साल, पाँच सौ साल पहले तक। यानी पुराने समय में भारत और चीन बहुत बड़ी ताकत रहा है। हमारे कुछ मित्र लोग कहते हैं कि भारत तो उन्नीस सौ सैंतालीस में बना, तो वो लोग शायद इतिहास नहीं जानते हैं। भारत पाँच हज़ार साल पुराना देश है। तो बात चीन की हो रही थी। चीन ने दुनिया को व्यापार दिया, यानी दुनिया के साथ में आज से नहीं दो हज़ार, तीन हज़ार साल पहले से ही दुनिया के साथ में व्यापार कर रहा है। बाकी चीन ने दुनिया के या दुनिया की किसी भी राजनीति से कभी कोई मतलब नहीं रखा। बाहर के देशों से चीन का कभी कोई संबंध नहीं रहा है। चीन दो हज़ार हज़ार साल पहले, पाँच सौ साल पहले बहुत ताकतवर था, लेकिन कभी चीन ने किसी दूसरे देश पे हमला नहीं किया। आप चीन का इतिहास देख देख सकते हैं। आपको ये कभी नहीं मिलेगा कि चीन ने कभी किसी दूसरे देश पे हमला किया हो। भारत पे हमला किया तो वो हमने बताया था आपको कि वो जवाहरलाल नेहरू की गलत नीतियों के कारण चीन ने भारत पे हमला किया था। तो चीन की जो अर्थव्यवस्था है वो इंडस्ट्रीज पर टिकी हुई है, मशीनों पर टिकी हुई है, ज़रूरत के सामानों को उत्पादन करने में टिकी हुई है, हथियारों पर नहीं टिकी हुई है। इसलिए चीन कभी नहीं चाहेगा कि दुनिया में युद्ध का माहौल बने। युद्ध के माहौल बनते ही चीन की अर्थव्यवस्था कमज़ोर हो जाएगी। और वही हाल भारत का है। भारत भी नहीं चाहता है कि दुनिया में युद्ध का माहौल बना रहे। युद्ध के माहौल बनने से चीन और भारत की अर्थव्यवस्था कमज़ोर हो जाती है और युद्ध का माहौल बनने से या युद्ध होने से अमेरिका और रूस की अर्थव्यवस्था ताकतवर हो जाती है। तो इसलिए भारत और चीन कभी नहीं चाहते हैं कि दुनिया युद्ध में फंसे या युद्ध कोई दुनिया में बड़ा युद्ध हो। तो चीन ने कभी किसी दूसरे देश पे हमला नहीं किया, ठीक है, किसी दूसरे देश की सत्ता परिवर्तन नहीं किया। जैसे अमेरिका ने अब तक कम से कम पंद्रह देशों की सत्ता परिवर्तन अमेरिका कर चुका है। अमेरिका हर देश में दखल अंदाजी करता है, लेकिन चीन किसी भी देश में दखल अंदाजी नहीं करता है। मतलब साफ है कि चीन ने कभी भी किसी दूसरे देश पे हमला नहीं किया, किसी दूसरे देश की राजनीति या सत्ता परिवर्तन नहीं किया, किसी दूसरे देश पे हमला नहीं किया, दुनिया के साथ अपना व्यवहार व्यापार बढ़ाया और हमेशा युद्ध रोकने की कोशिश की। और अमेरिका ने हमेशा दूसरे देशों को हथियार दिए, तालिबान, आईएसआईएस जैसे आतंकी संगठन पैदा किए। तो यानी यदि अमेरिका महाशक्ति के पद पे बरकरार रहता है तो दुनिया में युद्ध का माहौल शांत नहीं होगा। और चीन यदि अमेरिका जैसी महाशक्ति बन जाता है तो दुनिया से युद्ध बहुत कम हो जाएंगे, क्योंकि चीन युद्ध में विश्वास नहीं रखता है।
युद्ध से चीन को आर्थिक घाटा होता है, इसलिए चीन के महाशक्ति बनते ही वो हर विवाद को समाप्त करने की कोशिश करेगा ताकि भविष्य में युद्ध ना हो। वैसे भी चीन में बौद्ध लोग बहुत ज़्यादा हैं, जो कि शांति पसंद करते हैं। हम हिंदू लोगों का संबंध बौद्ध लोगों से ज़्यादा है, क्योंकि हिंदुओं की ही शाखा है एक, हिंदुओं से निकली हुई शाखा है बौद्ध, जो कि शांति प्रिय लोग हैं। तो मित्रों, हम आपको ये बताने का प्रयास कर रहे हैं कि अमेरिका यदि महाशक्ति रहता है आने वाले बीस, पचास, सौ साल तक तो दुनिया से युद्ध का माहौल कभी समाप्त नहीं होगा, क्योंकि अमेरिका को अपने हथियार बेचने हैं। और चीन यदि अमेरिका जैसी महाशक्ति बन जाता है तो दुनिया से युद्ध का माहौल धीरे धीरे समाप्त हो जाएगा, क्योंकि चीन को युद्ध नहीं करना है, बल्कि अपनी मशीनरी सामान, इलेक्ट्रॉनिक सामान और जीवन के लिए जो ज़रूरी सामान है, उनको बेचना है। इसलिए चीन भविष्य में कभी भी युद्ध का पक्षधर नहीं रहेगा। तो चीन का महाशक्ति बनना दुनिया के लिए फ़ायदेमंद है। यही हम आपको बताने का प्रयास कर रहे हैं।